हेलो दोस्तों हेलो दोस्तों, welcome back to government job walah Preparation। SSC Stenographer 2023 का Final Notification OUT हो चुका है आज की डेट में सेकेंड अगस्त 2023 को। आपका जो एग्ज़ाम है वो अक्टूबर 2013 में, सॉरी अक्टूबर 2023 में होने वाला है। उसका नोटिफिकेशन जो है अभी आउट हो चुका है, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। Notice stenographer grade C and D examination 2023। आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ इसके बारे में। Dates for submission of online applications, आपका जो ऑनलाइन सबमिशन एप्लीकेशन होने वाला है वो आज की डेट से शुरू होगा और 23 अगस्त 2023 तक ये चलने वाला है। यानी आज से लेकर 23 अगस्त 2023 तक आप इसको भर सकते हैं 11 बजे तक, ठीक है, रात के 11 बजे तक। और जो लास्ट डेट है वो 23 तारीख की है आपकी। और सबसे बड़ी बात, अगर आपके फॉर्म भरने में कोई गलती हो जाती है तो आपको 24 अगस्त 2023 से लेकर के 25 अगस्त 2023 तक, यानी सिर्फ 2 दिन का आपको टाइम मिलेगा जिसमें आपको कोई भी करेक्शन करना हो, जो आपने फॉर्म भरा है, मान लीजिए आपने फ़ोटो गलत लगा दी, मान लीजिए आपने नाम गलत लिख दिया, मान लीजिए कि आपने सिग्नेचर गलत कर दिया, आप वो, वो विजिबल नहीं है, अच्छे से दिखाई नहीं दे रहे हैं, ब्लर्ड हैं, तो फिर आप वो सारे चेंजेस इसमें कर सकते हैं। और शेड्यूल ऑफ एग्जामिनेशन आप देख सकते हैं वो आपका होगा अक्टूबर 2023 में। वैसे एसएससी ने पहले ही डेट जो है निकाल दी थी 12 और 13 अक्टूबर 2023, ये डेट वैसे निकाल दी थी एसएससी ने, बट अभी इसमें सिर्फ अक्टूबर 2023 लिखा हुआ है। इसका मतलब हो सकता है कि एग्जामिनेशन की डेट में थोड़ा बहुत शायद चेंज हो जाए। अब आते हैं सबसे बड़ी बात में, वो क्या है कि आपकी वैकेंसीज कितनी हैं। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं total vacancies of stenographer grade C. तो ग्रेड सी की जो वैकेंसीज हैं टोटल वो आपकी हैं, आप देखिए स्क्रीन पर, वो हैं 93, राइट। तो टोटल वैकेंसीज आपको SSC Stenographer grade C में जो मिल रही हैं वो हैं, ग्रेड सी में जो वैकेंसीज हैं वो हैं टोटल 93। और अगर ग्रेड डी की हम बात करें तो ग्रेड डी में जो आपकी वैकेंसीज हैं टोटल वो हैं hundred one thousand hundred and fourteen, यानी कि 1114 आपकी वैकेंसीज हैं ग्रेड डी में। आगे बात समझ में, तो अगर हम इनको जोड़ लें तो टोटल वैकेंसी जो आपकी हो जाएंगी वो कितनी हो जाएंगी, 1207। टोटल वैकेंसीज हैं आपकी 1207, जिसमें से 93 हैं ग्रेड सी एंड 1114 हैं ग्रेड डी। आगे बात समझ में, तो ये दो बड़ी बातें थी। मैं एक बार फिर से लिख देता हूँ आपको कि आपकी जो एग्ज़ाम की डेट है वो 2 दो अगस्त से तेईस अगस्त तक होने वाली है 2023, ठीक है। और 24 और 25 अगस्त को आप करेक्शन कर सकते हैं। जो भी अगर आपको फॉर्म भरने में कोई दिक्कत आ गई है, कोई आपने गलत भर दिया है, फोटो गलत भर दी है, नाम गलत भर दिया है, सिग्नेचर गलत कर दिए हैं। और ग्रेड डी में जो वैकेंसीज़ हैं वो है एक हज़ार एक सौ चौदह और ग्रेड सी में जो आपकी वैकेंसीज़ हैं वो है नाइन्टी थ्री, यानी कि जो टोटल वैकेंसीज़ हैं आपकी वो हो गई हैं बारह सौ सात, यानी जितनी Vacancy दो हज़ार सोलह में आई थी करीब करीब उतनी Vacancy इस बार भी आई हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कुछ और चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं। जैसे कि हम ये सुन रहे थे कि जो Syllabus है वो जो है चेंज होगा, ये हम सुन रहे थे कि Syllabus जो है हमारा चेंज हो जाएगा, बट आपको बता देता हूँ गुड न्यूज़ है कि Syllabus में कोई भी चेंजमेंट नहीं हुआ है। जो आपका Syllabus अब तक आ रहा है वही Syllabus आपका आएगा। मैं आपको स्क्रीन पर दिखा भी देता हूँ। आप स्क्रीन पर देखिए, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, यानी आपकी जो रीजनिंग होती है वो आपकी पचास नंबर की आएगी। आपकी जो जनरल अवेयरनेस यानी कि जीए जिसको हम जीएस बोलते हैं वो हमारी पचास नंबर की आएगी। और जो आपकी इंग्लिश लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन है वो आपकी सौ नंबर की आएगी। यानी कि जो Syllabus अभी तक आ रहा था वो वही Syllabus, यानी कि आपका Syllabus में कोई भी चेंजमेंट नहीं हुआ है। क्योंकि न्यूज़ चल रही थी कि भाई सब में Syllabus चेंज हुआ था, स्टेनो में भी चेंज हो जाएगा, बस स्टेनो में कोई भी Syllabus नहीं चेंज हुआ है, Syllabus आपका सेम है। आगे बात सबने वही दो घंटे का एग्जाम होगा, वही पचास क्वेश्चन होंगे जीएस के, वही पचास क्वेश्चन होंगे जीके के, वही पचास क्वेश्चन होंगे आपके इंग्लिश के, इंग्लिश रीजनिंग एंड जीएस, वही आपका Syllabus है। ओके, और कुछ बारे में इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में बात कर, आप Syllabus चाहे तो नोटिफिकेशन में देख भी सकते हैं। General awareness questions will be designed to test the ability of the candidates general awareness of the environment around him. ये सारी चीज़ें आप इसको पढ़ सकते हैं, क्या क्या आएगा, हर साल यही लिखा होता है, तो वो सारी चीज़ें वही हैं। और आपका जनरल अवेयरनेस होगा, रीजनिंग होगा, इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन होगा, लाइन लैंग्वेज होगा, उसका स्किल टेस्ट आपका होगा। सेम प्रोसेस है जो अब तक होता है, वही प्रोसेस जो है आपका फॉलो होगा। और इसमें एक और बात लिख दी गई है, इन्होंने क्या लिखी है, इन्होंने डीवी के बारे में लिखा होगा कि जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है आपका वो जैसा इस साल हुआ है उसी तरह से होगा। आपका जब सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन में जब आपका रिजल्ट आ जाएगा, उसके बाद जब आप स्किल टेस्ट दे करके आएंगे तो आप उसको अगर क्वालिफाई करते हैं तो आपको फिर से वही ऑप्शन कम प्रेफरेंस फॉर्म दिया जाएगा, प्रेफरेंस फॉर्म आपको दिया जाएगा और वही आपको भरना है। और उसके बाद जैसे इस बार Final Result आया उसी तरह सेम रिजल्ट आपका फाइनल आएगा, ठीक है। अभी हम देख लेते हैं स्किल टेस्ट के बारे में। सेम चीज़ है, stenographer ग्रेड डी इंग्लिश के लिए टाइम ड्यूरेशन है पचास मिनट, ग्रेड डी हिंदी के लिए टाइम ड्यूरेशन पैंसठ मिनट जितनी अब तक मिलती आई है, ग्रेड सी के लिए फोर्टी मिनट जितनी अब तक मिलती आई है, और ग्रेड सी के लिए है फिफ्टी फाइव मिनट जो अभी तक मिलती आई है, ठीक है। ये कि यहाँ पे इन्होंने वो कुछ मिस प्रिंट नहीं, ठीक है, ठीक है। तो डी और सी के लिए इन्होंने इस तरह चीज़ें लिखी हुई हैं। ओके, आगे बात समझ में।
देखो इन्होंने एक और चीज़ लिख दी है कि हम बात करते हैं कि एसएससी ने जो है वेटिंग लिस्ट नहीं निकालती है, तो इन्होंने साफ साफ लिखा हुआ है as per policy of the commission SSC does not maintain waiting list और reserve panel for multi factor examinations conducted by the commission. बात समझ में आई? यहाँ पे कोई वेटिंग लिस्ट नहीं आती है, ना ही कोई रिजर्व लिस्ट आती है, ठीक है। तो इस बात को अपने दिमाग से बिल्कुल निकाल दो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता, ठीक है। तो एसएससी ऐसा नहीं करती है। देखिए इसमें सेम चीज़ लिखी हुई है, preference for various post and departments will be taken from the candidates through online option form on the website of the commission before declaration of final result. Final result निकालने के पहले ये आपको ऑप्शन कम प्रेफरेंस फॉर्म देंगे, जैसा इस साल दिया है 2022 में, सेम उसी तरह से आपको ऑप्शन का प्रेफरेंस फॉर्म आप तो लॉगिन करेंगे अपनी वेबसाइट में, एसएससी की वेबसाइट में अपना रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह डाल करके, तो आपको ऑप्शन प्रेफरेंस वहाँ से आ जाएगा, आप उसको भर सकते हैं, ठीक है। और a candidate will not be considered for a post of ministry और डिपार्टमेंट organisation if he has not indicated his preference for it. यानी अगर आपने ऑप्शन फॉर्म नहीं भरा है तो आपको Final Result में कोई भी नाम नहीं आने वाला है, ठीक है। खैर ये सब बात की बातें हैं, फिर भी मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ कि सारी चीज़ें जानना आपके लिए ज़रूरी होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी जो आपको मैंने SSC stenographer एग्जाम के बारे में बताई हैं। एक बात और आपको अच्छे से ध्यान रखनी है, वो क्या है कि आपको फ़ोटो, फ़ोटो मैं दिखा देता हूँ आपको किस तरह की भरनी है, फ़ोटो में आपको क्या गलती नहीं करनी है ये मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए इसमें साफ-साफ लिखा हुआ है, इसमें साफ-साफ लिखा हुआ है, आप नीचे देखेंगे अभी, ये देखिए इसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि upload a photograph without spectacles और cap take in on और आफ्टर थर्ड मई 2023, यानी कि 3 मई इन्होंने डेट बताई है 2023 की, उसके बाद की फ़ोटो आपको अपलोड करनी है और उसमें स्पेक्ट्स यानी कि चश्मा आपको नहीं पहनना है, ना ही कोई भी कैप लगानी है। अगर आपने चश्मे वाली फ़ोटो अपलोड करी तो आपका फॉर्म क्या हो जाएगा, फॉर्म आपका रिजेक्ट हो जाएगा। आगे बात समझ में? तो स्पेक्ट्स वाली फ़ोटो नहीं लगानी है, ना ही कैप वाली फ़ोटो लगानी है। सीधा तो चाप खड़े होकर बिना चश्मा लगाए आपको फ़ोटो खिंचानी है। और इन्होंने जैसा बोला है 3 महीने के बाद की होनी चाहिए, तो ऐसा कुछ एकदम ज़रूरी नहीं है, वैसा चेक नहीं करने वाले हैं, लेकिन फिर भी आप कोशिश करिए कि इसके बाद की फ़ोटो लगाइए, क्योंकि एसएससी कभी भी फॉर्म किसी का भी रिजेक्ट कर देती है, ठीक है। वैसे इतना वो चेक नहीं कर पाएगी, पर स्टिल ठीक है, आप अपनी तरफ से 100% काम करना है, आपको अपनी तरफ से कुछ भी जरा सा भी नहीं छोड़ना है, क्योंकि आपकी लाइफ का सवाल है, आपके जॉब का सवाल है, ठीक है। और सिग्नेचर आपको इस तरह से अपलोड करने हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है। सिग्नेचर और फोटो के बारे में हमने बात कर ली है, Vacancy के बारे में बात कर ली है, आपका एग्जाम को होना ये बात कर ली है हमने, और कब से कब तक आपका एग्जाम होना है ये बात कर ली है आपने। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा सब कुछ SSC stenographer notification के बारे में। और इसके नीचे आप देख सकते हैं, मैं आपको फोटोज़ भी दिखा देता हूँ उन्होंने किस तरह की दे रखी है फोटोज़, कि आपको इस तरह की फोटोज़ कौन कौन सी हैं जो अपलोड करनी, कौन कौन से नहीं अपलोड करनी है, आप देख सकते हो। ये देखो ब्लर फोटोग्राफ नहीं करनी है आपको अपलोड, ठीक है। Samples of photograph which are not acceptable, उन्होंने साफ साफ बता दिया है कौन कौन सी फोटो जो है एक्सेप्टेबल नहीं है। आप जा करके देख भी सकते हो नोटिफिकेशन में नीचे। ये देखिए कैप लगा हुआ है, ये नहीं चलेगी, बहुत ज़्यादा क्लोज है ये नहीं चलेगी, एक्स्ट्रा कलर है वो नहीं चलेगी, ब्लर्ड है इस तरह की इन्वर्टेड नहीं चलेगी, ब्लर्ड फोटो से नहीं चलेगी, विद गॉगल्स है ये भी नहीं चलेगी। आगे बात समझ में, ये देखिए विद गॉगल्स से नहीं चलेगी, टू डार्क है ये भी नहीं चलेगी। तो ये सारी चीज़ें जो है इन्वर्टेड है नहीं चलेगी, यानी उल्टी है तो नहीं चलेगी। आगे बात समझ में, तो ये सारी चीज़ें इन्होंने आराम से दे रखी। किसी भी तरह का स्पेक्ट्स आपको नहीं लगाना है, चाहे वो टेस्टेड हो चाहे वो टेस्टेड ना हो। आगे बात समझ में, ओके रिपोर्ट है, समझ गया सारी बात। तो चलो ये था आपका SSC Stenographer 2023 के नोटिफिकेशन के बारे में, जो कि आपका आज आउट हो चुका है। 2 अगस्त से 23 अगस्त तक आपको फॉर्म भरने को मिलेगा और 24 अगस्त और 25 अगस्त को आप करेक्शन कर सकते हैं। और आपकी जो वैकेंसीज़ हैं वो टोटल वैकेंसीज़ आप देख लीजिएगा फिर से, ग्रेड सी में है 93 और अगर हम ग्रेड डी की बात करें तो ग्रेड डी में है आपकी वैकेंसीज़, ध्यान से देखिएगा, ग्रेड डी में है आपकी वैकेंसीज़ 1114, ठीक है। एक बार मैं फिर से लिख देता हूँ वैकेंसीज़, वैकेंसी जो है वो ग्रेड डी में जो वैकेंसीज़ हैं वो है आपकी 1114, ध्यान रखिएगा। और ग्रेड सी में जो आपकी वैकेंसीज़ हैं वो हैं 93, टोटल हो गई 2207। आगे बात समझ, सॉरी 1107, माफ़ी चाहता हूँ, 1207, ठीक है। ये है आपकी टोटल वैकेंसीज। तो चलिए कट ऑफ काफ़ी हाई जाने वाली है, तो प्रिपेयर रहिएगा। 150 से नीचे मार्क्स लाने की सोचना भी मत, अगर इससे नीचे मार्क्स ला रहे तो सिलेक्शन की मत सोचना, बड़ा ही मुश्किल हो जाएगा आप लोगों के लिए। आगे बात समझ में, चलो अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें आपको स्ट्रेटजी बताने वाला हूँ कि आपको 2023 के लिए कैसे तैयारी करनी है। Okay, thank you so much for watching. Video पसंद आई तो लाइक करिएगा, चैनल पर सब्सक्राइब करिएगा। मिलेंगे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching, bye bye, take care.